हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज का जो वीडियो है आ, मैं अभी कल मैंने काउंसलिंग ली तो उसमें आ, उन्होंने मुझे ये बताया कि सर मेरे दिमाग में कुछ आइडियाज़ है, मतलब मैं कुछ करना चाहता हूँ लाइफ में, लेकिन सर ऐसा होता है कि जैसे मैं जब लोगों से पूछता हूँ इस बारे में तो मुझे लोग बोलते हैं कि यार ये चीज़ सक्सेस नहीं होगी, ये काम जो तुम सोच रहे हो ना ये सक्सेस नहीं होगा। तो सर आप मुझे बताइए कि क्या करना चाहिए। तो जब उन्होंने मुझसे ये बात की तो कहीं ना कहीं मुझे भी आइडिया आया कि ये जो सेम चीज़ मेरे साथ भी हुई थी। तो इस वीडियो में मैं आपको अपना खुद का एक्सपीरियंस बताऊंगा कि कई सारे यंगस्टर्स के साथ में क्या होता है कि उनके दिमाग में कुछ प्लान्स होते हैं, कुछ आइडियाज़ होते हैं, लेकिन वो उस पर काम नहीं कर पाते। उसका रीज़न क्या? उसका रीज़न होता है कि कोई उसके बारे में कुछ आपको कह देता है, चाहे उस व्यक्ति को उस बारे में कोई नॉलेज नहीं हो, लेकिन चूंकि क्या होता है ना, हमारा दिमाग ऐसा है कि इसने अगर किसी बात को सुना और अगर नेगेटिव बात को सुना तो उसको ये घुमाएगा और आपको ऐसी चीज़ें बताएगा कि अगर ये नहीं चला तो क्या होगा। और अगर एक और चीज़ होती है, दस लोगों ने कहा, दस लोगों ने कहा मतलब हो सकता है यार ये नहीं चले, कहीं मैं कुछ गलत काम तो नहीं कर रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं हो कि यार मैं इस काम को शुरू करूँ कहीं चले नहीं। तो इसी के ऊपर आज का वीडियो है। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था और मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जैसे आपने सुना होगा ना कि कोई भी काम हो जाए उसके बाद बताओ, मतलब सफल वो मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। लेकिन हमारे साथ क्या होता है कि हम किसी भी काम को शुरू करते हैं तो पूछते हैं। सबसे पहली गलती हम ये करते हैं। और पूछते भी किससे हम, आप देखो आपके दिमाग में जो आइडिया है वो ऐसा होगा जिसके ऊपर किसी ने आज तक काम नहीं किया, तो अगर आप उसके बारे में किसी से पूछोगे तो वो तो ना ही करेगा, क्योंकि उसने तो ऐसा कुछ देखा नहीं है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो अगर आपके दिमाग में कोई चीज़ है कि मुझे इस पे काम करना है, आप काम करना शुरू कर दो, क्योंकि ये आपकी अंतरात्मा कह रही है। आपके अंदर साक्षात ईश्वर बैठा हुआ है, आपको किससे कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर आप किससे कुछ पूछोगे तो दस में से नौ लोग जो होंगे वो आपको मना करेंगे। हाँ, अगर एक मेरे जैसा मिल गया आपको तो वो आप कह दोगे कि सर ये काम हो जाएगा तो बिल्कुल हो जाएगा, तू कर, मैं मैं बैठा हूँ, चिंता मत कर, क्योंकि मुझे पता है कि वर्ड इज़ पावर, शब्दों में शक्ति होती है। और हम जो शब्द सुनते हैं लोगों से, जैसे कई बार तो ऐसा होता है कि हमारे घर वाले ही मना करते हैं उस काम के लिए। मैं मुझे मेरे घर वालों ने, जैसे मेरा दिमाग में मेरे दिमाग में था कि मुझे पढ़ाना है, है ना। जब मैं बाहर पढ़ने के लिए गया था, इंदौर पढ़ने के लिए गया, तो वहाँ मैंने जब पहली बार देखा कि कोचिंग क्लास पे इतने सारे बच्चे, पाँच सौ पाँच सौ की बैच है, मेरा देख के दिमाग ख़राब हो गया। वहाँ से मुझे आइडिया आया कि यार ये काम करना है। वो जो वहाँ सर पढ़ाते थे ना, उस पर तो मेरा ध्यान कम रहता था, मेरा ध्यान बस वहाँ बच्चे पे रहता था। फाइव हंड्रेड इंटू तेरह हज़ार रुपये फीस दी थी मैंने उस समय, तो इंटू थर्टीन थाउजेंड। और मेरे पास मैं क्या कॉमर्स का स्टूडेंट था तो कैलकुलेटर होता ही था, तो मैं इंटू करता था और पैसे आते थे और मैंने कहा यार पैसा ही पैसा है। तो अब दिमाग में एक आइडिया आया यार ये करना है अपने को। तो जब मैं वापस गांव आया तो मैंने पढ़ाना शुरू किया, क्योंकि दिमाग में तो वही था और जो चीज़ दिमाग में होती है वो वैसे लोग आपको मिलने लग जाते हैं। तो वास्तव में मुझे लोग मिले जिन्होंने मुझे कहा कि यार मेरे स्कूल में पढ़ाएगा क्या, तो मैंने हाँ करी, लेकिन मेरे पिताजी ने मना कर दिया। बोले बेटा कुछ अच्छा, क्योंकि पिताजी ने जो देखा था पढ़ाना कि ऐसे तीन चार लोगों को घेर के बैठ जाएगा, तीन चार बच्चों को पैसे भी नहीं देंगे वो टाइम पे, पैसे मांग मांग के थक जाएंगे, इससे तो एक काम कर, कुछ अच्छा काम कर। तो मैंने ये देखा, मैंने कहा देखो ये मेरे पिताजी ऐसी बात क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इन्होंने वो चीज़ नहीं देखी जो मैं देख के आया, वो चीज़ मेरे दिमाग में है कि मुझे क्या करना है। पर पिताजी जिस माहौल में रह रहे हैं, जो उन्होंने देखा है तो वो उतना ही बताएंगे। उनको ये लगा है कि ये जो कर रहा है ये सही नहीं है। तो हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। ये जो लोग हमको बोलते हैं ना कि अरे इसमें तो कोई स्कोप नहीं है, तो वो उतनी ही बात करेंगे जितना उन्होंने देखा है। आप समझना इस बात को। इसलिए आपके दिमाग में अगर कोई आइडिया है, कुछ अगर चल रहा है, तो आप उस पर काम करिए, आप उसमें निश्चित रूप से सफल होंगे। क्योंकि हमेशा याद रखिएगा कि लोग आपको वो बात बताएंगे जो भीड़ कर रही है। मतलब ज़्यादातर लोग जिस काम को कर रहे हैं ना, तो लोग आपको बोलेंगे ये बढ़िया है, है ना। भीड़ हौसला तो देती है लेकिन पहचान छीन लेती है। ध्यान रखना, अगर पहचान बनाना है तो आपको वो करना पड़ेगा जो आपका अंतर मन कह रहा है, कुछ तो कह रहा है वो, है ना। बट हम वो कर क्यों नहीं पाते हैं? क्योंकि हम लोगों की बातें सुनते हैं। तो अगर लाइफ में आगे बढ़ना है तो बहरे हो जाओ, सुनो सबकी, करो मन की। और ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आपके मन में जो चल रहा है, जो भी प्रोजेक्ट है आपके दिमाग में, मुझे नहीं पता मेरे दिमाग में क्या प्रोजेक्ट था कि मुझे वो जो मैंने देखा था वहाँ पे पाँच सौ पाँच सौ की भीड़, वो करना है। और मैंने शुरू किया था केवल एक स्टूडेंट से। और मैं आपको ये बात हमेशा बताता हूँ कि सफलता पहले विचारों में आती है, ये बात फैक्ट है। मतलब अगर आपके विचारों में है कि अरे मुश्किल है तो कभी नहीं हो पाएगा, और अगर आपके विचारों में आ गई पहले, मतलब कि यार मैं कर लूँगा, तो हो जाएगा। मैंने एक स्टूडेंट से शुरू किया था और उसके बाद में धीरे दो हुए, दो से पाँच हुए, पाँच से दस हुए, सौ हुए, और सच में आपको बताऊँ दो दो हज़ार स्टूडेंट एट द टाइम थे मेरे पास, है ना। आज तो सारे ऑनलाइन, अभी ऑनलाइन जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ तो इसमें पचास हज़ार स्टूडेंट पढ़ते हैं पूरे ऑल इंडिया में। ये आप ये मत समझना कि ये मेन काम है मोटिवेशन, ये तो साथ साथ में शुरू हुआ है। ये तो अभी नवंबर से एक वीडियो वायरल हुआ था तब से आपने देखना शुरू किया, लेकिन इसके पहले दो हज़ार दस से मैं इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, है ना। अपना एक चैनल भी है Layer 3 Education, आप देख सकते हैं। तो दो हज़ार दस से पढ़ा रहा हूँ मैं और अभी दो हज़ार चौबीस चल रहा है, तो पचास हज़ार बच्चे आज ऑनलाइन पढ़ रहे हैं। और मैंने वो जो देखा था वहाँ पर कि इतने बच्चे बैठे हैं और ये, ये मुझे करना है, और वो हुआ।
वैसा का वैसे मैंने बच्चे देखे सामने और पढ़ाया। पर मुझे मेरे पिताजी ने इस बात के लिए मना कर दिया था और इसके अलावा कई लोगों ने मना कर दिया था। बोला, बोले कि बेटा कुछ अच्छा काम करो। मतलब जनरली हमारे यहाँ क्या होता है ना कि जैसे मैं मैं बनिया आदमी हूँ, है ना, तो अब हमारे रहता है दुकानदारी का काम, दुकानदारी। तो जो हमारे जितने भी संपर्क वाले हैं तो वो क्या देखते हैं कि भैया एक दुकान में बैठा है और दुकान में पाँच लाख का माल भरा है। हाँ, भले वो गिराक मत आओ, वो कोई दिक्कत नहीं है, बट पाँच लाख का माल भरा है। हमारे यहाँ जैसे ऐसे लड़की वाले भी आते हैं ना रिश्ता करने, तो पहले वो ये देखते हैं कि भैया ओ अच्छा अच्छा पाँच लाख का माल भरा है, हाँ फिर बढ़िया काम है लड़के का। लेकिन मेरे काम ऐसा था कि सेवा देने का काम है, इसमें कुछ दिखता नहीं है, इसमें बस मैं दिखता हूँ, है ना। अब वो जो माल भरा है जो दुकान में हम देखते हैं ना, वो यहाँ है, पर ये जनरली लोगों को दिखता नहीं है। तो आपके साथ भी कुछ वैसा ही है, मतलब आपके जो दिमाग में है बस उसको आप करना शुरू करिए। मेरी बात मानिए, आप सक्सेस हो जाएंगे। घर वाले इस काम के लिए मना करेंगे। अभी मेरा एक दोस्त है जिसका मैंने वीडियो बनाया था, अगर आपने देखा हो तो आ, वो जॉब जैसे दस बीस हज़ार रुपये महीने की जॉब कर रहे थे। तो मैंने उनसे बोला, मैंने कहा आप कोई भी दूसरा काम शुरू करो जो आपके दिमाग में है। तो उनके दिमाग में था कि मुझे कंप्यूटर का काम आता है अच्छे से, मैंने कहा करो शुरू। उन्होंने किया। अब आज वो महीने का एक लाख रुपए कमा रहे हैं, लेकिन फिर भी घर वाले क्या बोलते हैं मालूम, ये तो आज चल रहा है पर कल को नहीं चला तो क्या करेगा, इससे तो एक काम कर, वो जॉब तो फिक्स है तेरी, वो तो कर ले। सोचो आज भी घर, क्योंकि घर वालों में और हम में एक एज डिफरेंस होता है। मतलब घर वाले जो होते हैं ना वो उस समय के हिसाब से देखते हैं कि वो क्या समय था, और आप आज के समय के हिसाब से देखते हैं। आपको पता है कि इस चीज़ में क्या स्कोप है, और आपको ये भी पता है कि मैं इस चीज़ में कितना अच्छा हूँ और मैं इस चीज़ को कितने बेहतर तरीके से कर सकता हूँ। तो कल हमारी बात हो रही थी तो वो बोले कि मेरे घर वाले अभी भी विश्वास नहीं होता उनको, वो ये बोलते हैं कि तूने जॉब क्यों छोड़ी, जॉब क्यों छोड़ी, बीस हज़ार रुपये मिल रहे थे तेरे को, कम से कम सिक्योर थी, बीस हज़ार तो आ रहे थे, यहाँ एक लाख आ रहे हैं, उस पर ध्यान नहीं जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये काम कोई नहीं कर रहा ना उनके जान पहचान वाला, और पढ़ा तो सब रहे हैं, बात समझ रहे आप? तो ये काम कोई नहीं कर रहा है। जैसे मैं आपको एक बात बताऊं कि एक बार क्या हुआ कि मैं शादी में गया, तो वहाँ पे आ, ऐसे मैं बैठा था, तो पास में एक और भाई साहब बैठे थे जिनकी उम्र रही होगी, ये समझ लो आप पचास पचपन साल की उम्र होगी, और वो आ, मतलब कोई गवर्नमेंट जॉब में थे और उनकी salary seventy two seventy five thousand, पिचहत्तर हज़ार रुपये सैलरी। तो ऐसे बैठे थे तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आप क्या करते हैं, अभी महीने दो महीने पहले की बात है। मैंने कहा कि अब मेरा ये जो काम है ना, ये जो मैं कर रहा हूँ ना, ये आप समझ रहे हैं, लोगों को समझाना बहुत महंगा पड़ता है। तो उन्होंने मेरे से पूछा क्या करते हैं, मैंने कहा मैं ऑनलाइन करता हूँ। अच्छा ऑनलाइन करते हैं। तो उन्होंने मेरे सामने ऐसी नज़रों से देखा जैसे एक गरीब आदमी है।
तो क्योंकि अब जबकि आप देखो उस व्यक्ति की उम्र पचपन वर्ष प्लस सत्तर हज़ार रुपये सैलरी, और हम उनसे ये पूछने जा रहे हैं कि भाई साहब मैं ये ऑनलाइन का कर लूँ कैसा रहेगा, अब आपको क्या जवाब मिलेगा आप सोचो। तो उन्होंने मेरे सामने ऐसे देखा जैसे कि यार काम नहीं है यार इसके पास, और फिर ये पूछा कि अच्छा हाँ ऑनलाइन तो करते हो, मतलब इसमें कुछ मिलता है अपने को, कुछ मिलता है? मैंने कहा हाँ भाई साहब मिल जाता है। <laughs> तो आप देखो कि हम वैसे लोगों से ये पूछ रहे हैं कि मैं, आप अपना आइडिया शेयर कर रहे हैं उनके साथ, और वो आपको मना करेंगे, और आपका जो मन है, आपका जो मस्तिष्क है, ये इस पे विचार करेगा और आपको बता देगा कि भैया ये काम सही नहीं है क्योंकि दस लोगों ने इसको मना किया है। बात समझे आप? तो इसलिए जो भी आपके दिमाग में चल रहा है उसको आप आज से करना शुरू करिए, मेरी बात मानिए, वो उसमें आप सफल होंगे अगर आपके मन में ये चीज़ है तो, निश्चित रूप से। ये वीडियो आज मैंने इसीलिए बनाया क्योंकि कल मेरी एक से काउंसलिंग हुई है ना, तो उन्होंने यही बात बताई कि सर मेरे घर वाले मेरे दिमाग में है और मुझे पता है कि मैं क्या कर सकता हूँ, बट घर वाले हाँ नहीं कर रहे हैं। तो मैंने उनको ये बोला, मैंने कहा घर वालों को कैसे भी करके समझाओ, उनको बोलो मुझे समय दो थोड़ा सा, एक साल दो, दो साल दो। और मैंने मेरे पिताजी को यही बात बोली थी, मैंने कहा पापा मेरे को थोड़ा टाइम दो आप, ऐसे आप एकदम सोचोगे कि आज ही सब हो जाए तो नहीं होगा, थोड़ा सा आप समय दो। और धीरे धीरे उन्होंने देखा कि हाँ कुछ कर रहा है, फिर भी साल दो साल तीन साल तक तो उन्होंने मुझे कहा कि कुछ अच्छा देख, कुछ अच्छा कर, और अब अब नहीं बोलते हो, अब उनको पता है कि ये क्या चल रहा है। तो इसलिए आपके घर वाले भी आपके फेवर में हो जाएंगे, वो गलत नहीं है, लेकिन वो वो भी आपका अच्छा चाहते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं क्या है ना, एज डिफरेंस की वजह से वो आज के समय को और उस समय की को पहचान नहीं पा रहे कहीं से। वो अभी भी वही समय देख रहे हैं कि हमारे समय में ऐसा था, बड़े मुश्किल से पैसा आता था। आज आइडियाज़ हैं, आज टेक्नोलॉजी है, आज बहुत सारी चीज़ें हैं, आज लोग हैं और हर काम चलता है। आप देखो पानी पूरी वाली देखा होगा ना, वो वड़ा पाव वाली, ये वो, मतलब हर चीज़ चल रही है आज, और किसी चीज़ में शर्म नहीं बची। बस आप अप्लाई करिए जो भी आप चाहते हैं, ठीक है। चलिए, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और अगर आपको भी ऐसा कोई भी टॉपिक हो आप मुझे कमेंट में लिखिएगा, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। पर्सनल काउंसलिंग के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप चाहें तो कर सकते हैं। और जिनको 21 डेज़ का कोर्स करना है उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप layer three education app download करिएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको 21 डेज़ का कंप्लीट law of attraction का कोर्स मिलेगा। ओके एवरीवन, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। जो नए लोग हैं वो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है। आप करिए जो आपके मन में है, आप निश्चित रूप से सफल होंगे। Best of luck.